नमस्कार मोप्रिया बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है बिहार में अब नहीं होगी बालू की किलत अब नहीं होने वाली है क्योंकि बिहार सरकार 84 महत्वपूर्ण बालू घाटो की परियावरन मन्जूरी की अबधी विस्तार की तयारी कर रही है पिछले 11 अप्रेल को हुई बैठक में स्टेट इंविरॉनमेंटल एक्सपोर्ट अप्रेजल कमीटी ने शर्तों के साथ इसकी अनुसंशा कर दी है आगे परियावरन प्रभाव आंकलन प्राधिकार इस पर अंतिम मोहर लगाएगा जो इसकी बाद अब उमीद यही जताई जा रही है कि बिहार में अगले कुछ सालों तक बालू घाटों की निलामी में दिक्कत नहीं आएगी इस कारण बालू की किलत की आश्रंका भी कम है सबसे एहम बात यह है कि परियावरन मंजूरी के अबधी विस्तार से कुछ सालों के लिए बालू घाटों की निलामी में दिक्कत नहीं है वही नाशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल या दूसरी अदालतों में परियावरन कानूनों के उलंगहन के मामलों में का सामना करणिक याश्रंका कम हो जाएगी AES और JE के नियंतरन को लेकर आक्षिन में नितीश सरकार बिहार में कोरोना की लहर भले ही आ जा रही हो लेकिन कुछ बिमारिया ऐसी है जो तैसावे पराती भी है और कई जिंदग्यों को उजाण कर भी जाती है जुसमें ये एक AES और JE है ये ऐसी दो बिमारिया है जो सपर नियंतरन लाना चुनाती पुर्ण हो गया है ऐसे बिमारियों में जो गर्मी में बढ़ने के साथ ही अपना रोधर रूप दिखाने लगती है इसके ही रोख थाम के लिए अब नेतीश सरकार भी लग गई है स्वासर वभाग निराजुके AES और JE प्रभावित बारह जिलों में पंचायद बार अंबुलेंस की तैनाती करने का निर्णे लिया है जिसमें पट्टा, वैशाली, मुजफरपूर, समस्तिपूर, दर्भंगा, सारन, सिवान, गोपाल गंच, पुर्वी चंपारन, पश्चुमी चंपारन, सीता मड़ी और शिवहर शामिल है इसके लिए वभाग ने सभी सम्मनित जिलों के जुलाधिकारी और सिवल सर्जुनों को निर्देश दिया है प्रारंभिक सिख्चोकों को नियुक्ती पत्र बाटे जाने की तैयारी पूरी बिहार के सभी प्रारंभिक सिक्षकों को नियुक्ती पत्र बाठने की तैयारी तेज हो गई है। अंकित मेधा अंक एन आई सी पोर्टल पर प्रकाशिक मेधा सूची और अंक पत्रों से मिलान करना जरूरी होगा। बिहार में समय से पहले प्रचंड गर्मी लोगों का हाल बेहाल। जुसका सीधा असर अब लोगों के स्वास्त पर भी देखने को मिलने लगा है। अलग-अलग अस्पतालों से आई जानकारी के रुसार लगातार प्रचंड गर्मी से लोगों की सेहत भी बिगड़ने लगी है। अस्पतालों की OPD में उल्टी और दस्त के मरीजों की संख्या वे 15-20 फीजदी बढ़ोत्री देखी गए। पटना सहीत पूरे सूबे के अस्पतालों में बुखाल, डाइडिया और उल्टी के मरीजों की संख्या बढ़ गई है। मौसम विभाग ने अडवाईजरी जारी की है, लापरवाही करने वालों के लिए दिन के 3 घंटे याने 12 से 3 बज़े का समय ज्यादा घहा तक साबित हो रहा है। बिमार पढ़ने वाले ज्यादतर लोग ऐसी से बाहर अचारक से धूप में बिना परियाप्त पानी के ही निकल रहे हैं। करोड रुपे की लागत से निर्मित महाबोधी सांस्कृति केंडर का लोग कारपन करते वे, मुख्यमंत्री ने कहा कि केंडर के ठीक बगल में परेटेकों के लिए 136 करोड रुपे की लागत से 100 कमरे के विशिष्ट अतितिकरी का निर्वान करार है। इसके साथ ही इसके अप्रोशपत का काम भी इस साल के दिसंबर महीने तक पूरा कर लिया जाएगा। इससे परेटेकों की संख्या में और अधिक इजाफा होने की उमीद है। पर्टा के लोगों को मिलेगी AC CNG बसों से रहात। दो कंपनी मिलकर इन बसों की आप उड़ती करेगी। अगले महीने के अधि तक BSRTC की सिटी बसों के बेड़े में ये बसे शामिल हो जाएंगी। सबसे खास बात यही है कि शहर की सड़कों पर दोडने वाले ये पहली AC CNG बसे होंगी। परतमार में 70 CNG बसे शहर की सड़कों पर दोड़ रही है। बिहार में सिंगर कुमार सानू की कारिक्रम में जम कर हुआ हुड़दंग। सिंगर कुमार सानू जहां भी जाते हैं चार चान लगाने का काम करते हैं। ऐसे में मौका उनके कॉंसर्ट का हो तो इंतजार उनके हर एक प्रसंश को जरूर होता है। और ऐसे में अगर वही देरी से आ या कारिक्रम से कहीं बाहर चले जाए तो भीड का गुसा भी देखने को मिलता है। ऐसा ही हुआ बीते दिल मिहार के हाज़िपूर में भी वहार के हाज़िपूर में वैशाली महोसव कारिक्रम तीन दिवसीये चल रहा था जिसमें अपना कारिक्रम देने कुमार सानू वैशाली पहँचे थे। इसी दोरान कुमार सानू गाना गाते गाते पांच मिनट की ब्रेक पर चले गए। इस दोरान ही गुसाई लोगों ने अपना गुसा कुरसी पर उतार दिया और जम कर कुरसियां तोड़ने लगे। काफी संख्यावे पुलिस बल की भी तैनाती वैशाली महुतसाव मिकी गई थी। पुलिस ने भीड को शांत कराने के लिए अपना भल का भी प्रयोग किया। लाठी चार्ज भी की तब जाकर भीड शांत हो पाई। और अंगबाद सांसत सुशील सिंग पतनी समेथ कोरोना पॉजिटिव नित्यानंद्रोय भी हो सकते हैं संक्रमित। बिहार में कोरोना के मामलों में गिरावट भले ही जारी है लेकिन अन्य राज्यों में से आए कोरोना पॉजिटिव केस अभी भी डराने वारे है। वहीं बिहार की बात करें तो यहाँ पर सब कुछ पहले की तरह सामाने हो गया है जिसके तहए थी खूब सारे राज्योंति कारिक्रिम का आयो जिन भी हो रहा है। इसे बीच बिहार के और अंगबाद में कोरोना ने एक बार फिर दस तक दे दी है भाजपाज सांसत सुशील कुमार सिंग और उनकी पतनी आरती सिंग की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है इस बात की जानकारी नहोंने ट्वीटर के जरिये दी। अपने ट्वीटर अकाउंट पर उन्हा ने लिखा की कोरोना के लक्षिन महसूस होने पर मैंने अपनी कोविड-19 चार्ज करवाई रिपोर्ट पॉजिटिव आई गौर तरव है कि रिपोर्ट आने के 24 घंटे पहले ही सांसत सुशील कुमार सिंग कई कारिक्र में शामिल बिहार में 11 साल से बन रहे पुल पर नितीश ने फिर शुरू किया काम गंगानदी पर पटना जुले के बखसियारपूर स्थित करजान और समस्तिपूर के ताजपूर के बीच 11 वर्षों से बन रहे पुल का निर्मान कारे अगले दो वर्षों में पूरा होने की उमीद है अब तक इस बुल का 52 प्रितुष्चत काम पूरा हो चुका है। रावजद खेमा अपने इफ्तार पार्टी को लेकर तैयारियों में जुट गया है हाला कि पिछले दो साल से कोरोना की वज़े से ये संभव नहीं हो पा रहा था लेकिन इस बार फिर से इसकी शुरवात हो चुकी है। प्रतिपक्ष्टी रापरी देवी वधान सभा में निता प्रतिपक्ष्टी जस्वी यादव और वधायक तेज प्रताप यादव की तरफ से लोगों को आमंत्रन देने का काम हो रहा है। पुर्फ प्रिधार मंत्री चंदर शेखर की जयनती पर ताइट दिखी सीम नितीश की सिक्यूरिटी। हाले में मुख्यमंत्री नितीश कुमार की सुरक्षा में हुई सेंध मारी का नतीज़ आप दिखने लगा है। जिसके तहती मुख्यमंत्री नितीश कुमार पर दो बार हमला होने के बाद सुरक्षा में बड़ा बदलाव किया गया। दरसल मुख्यमंत्र नितीश कुमार आज पटना में पुर्फ प्रिधार मंत्री चंदर शेखर की जयंती के अफसर पर एक राज़की असमारों पे शामल होने पहुचे थे, यहाँ पर उनकी सुरक्षा में बड़ा बदलाब देखने को मिला। मुख्यमंत्र नितीश कुमार जब चंदर शेखर की प्रतिमा को श्रधांजली देने पहुचे तो उनके आसपास सिक्योरिटी टाइट लिखी जहाँ उन्होंने पुर्फ प्रिधार मंत्री चंदर शेखर सिंग के आदमकद प्रतिमा पर मालियार पन कर उनके बताय रास्ते पर चलने का संकल्प लिया इस मौके पर कई गणमान ये लोग मौजूद थे वही मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को चंदर शेखर सिंग पार्क में साफ सपाई और इसे सू विवस्तित रखने का निर्देश दिया है वश्युपति पारस के काफिले पर पत्राग लोच् पाके समर्थक भी अब एक दूस्टे के कटर विरोधी हो गए हैं बीते दिन भी ऐसा ही मंदर देखने को मिला जब पटना जिले के घोसवरी प्रखंड स्थित चारा दिह में चोर मल महुतसब में जमूई से सांसत चुराग पासवान ने अपने पिता और पुल्फ केंद्र मंतरी रामविलास पासवान की मूर्ती का नावरन किया उनके जाने के बाद महा केंद्र मंतरी पशुपती पारस पहुँचे तो उनके काफिले पर लोगों ने पथराव शुरू कर दिया लोग उन्हें मेले में जाने से रोकना चाह रहे थे वो तो भला हो पुलिस कर्मियो का कि पुलिस कर्मियों की मौजूद्गी में पारस ने किसी तरह मंदिर में पूजा की, इस दोरान भी आक्रोशित भीड मंदिर के पास जमा हो गई वापस जाने का नारा भी लगाने लगी। इस दोरान मुख्यमंतर नितीश कुमार ने कहा कि नवलकिशोर रॉयल से मेरा पुराना सम्मन्ध था, जन्नायक कर पूरी ठाकुर के सवे से उनसे मेरा सम्मन्ध था, मुझे इस घटना से काफी दुख हुआ है। एक हजार किलोमेटर ड्राइब करके हम RCB के लिए आए हैं। इस साल कप नाम ने इस पोस्टर का जवाब मैच के बाद दिनेश कार्तिक ने ट्विटर के जर्ये दिया है। ट्विटर पर जब इस पोस्टर को शेयर किया गया तो दिनेश कार्तिक ने इस पर जवाब देते में लिखा उमीद करता हूँ कि आपका ड्राइब करना आज बेकार नहीं गया होगा। कल हमारे दुआरा पूछे गए सवाल का जवाब आप मेंसे बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप मेंसे जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनकी नाम है विजए घायल, सुमन सौर, पिंटु क का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके अनुसार IPL में मौझूदा टीम के परफॉर्मस को देखते वे किस टीम के इस साल जीतने की सबसे ज्यादा संभावना है अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खब करें और लाइक और दबाना ना भूले धन्यवाद